सभी साथियों को जय हिंद। मैं आपका साथी Dr. Ashok sharma एक बार फिर से आप सभी विनर्स का Winners World के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। कैसे हैं भी आप सब लोग? निश्चित रूप से बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और एक बहुत शानदार रणनीति के साथ अपनी तैयारी में जुटे हुए होंगे। मैं एक बार फिर से आप सब लोगों के साथ एक नए सेशन के साथ, आज के सेशन में हम जो कि PYQs का सेशन है, ये PYQs की तीसरी क्लास है और आज के इस सेशन में हम SPOCA सेंटेंस पैटर्न के किसी एक क्वेश्चन को लेंगे और उस क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट को समझेंगे, उससे रिलेटेड जितने भी कॉन्सेप्ट होंगे, जितने भी क्वेश्चंस होंगे, उन सबको ठीक ढंग से समझने की कोशिश करेंगे ताकि उस कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन यदि एग्जाम में आए तो आप ठीक ढंग से बहुत सुविधाजनक तरीके से आप उसको कर लें। ये है PYQ Series Day 3। इससे पहले इस सीरीज के दो वीडियोज हो चुके हैं, आपने नहीं देखे हैं तो आप जरूर देख लीजिएगा। आज हम पढ़ेंगे कंफ्यूजिंग कॉन्सेप्ट्स ऑफ SPOCA। ये एक क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन कब पूछा हुआ है? ये क्वेश्चन पूछा हुआ है RPSC Second Grade 2018 के एग्जाम में आपसे ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। क्वेश्चन देखिएगा क्या है, बहुत छोटा सा क्वेश्चन दिख रहा है, केवल तीन शब्द हैं इस सेंटेंस में और आपको पूछा है कि ये सेंटेंस कौन से पैटर्न को फॉलो कर रहा है, इसका SPOCA यदि आप लेबल करें तो किस ढंग से करेंगे। सेंटेंस क्या है समझिएगा, इट केम ट्रू, इस सेंटेंस को पूछा है और जो ऑप्शंस हैं उनको समझिएगा। पहला ऑप्शन है एस वी ओ और उसके बाद में आई लिखा हुआ है, यानी ऑब्जेक्ट है जो कि इनडायरेक्ट है। क्या है इसमें? सब्जेक्ट है, वर्ब है और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, ये कह रहा है। ठीक है, दूसरा है इसमें सब्जेक्ट है, वर्ब है और इसमें कॉम्प्लीमेंट है। यदि आप देखेंगे क्वेश्चन को ठीक से तो सभी ऑप्शंस में पहले दो एलिमेंट जो हैं वो एस वी है, यानी इट इसमें सब्जेक्ट है और।
कम या केम जो है वो इसमें वर्ब है। यहां तक तो बिल्कुल क्लियर है, क्योंकि सभी जो भी ऑप्शंस हैं उन सब में पहले दो एलिमेंट जो हैं वो एस वी है, एस वी है। इस सीरीज के माध्यम से आप एग्जाम में क्वेश्चंस को सोल्व करने का तरीका समझते हैं। हम बहुत धीरे धीरे करके चीजों को समझते हैं। अब देखो, पहला ऑप्शन इसमें है कि ये ऑब्जेक्ट है, और ऑब्जेक्ट में भी एक कैसा ऑब्जेक्ट है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। तो पहले हम ये समझ लेते हैं कि ऑब्जेक्ट कितने तरीके के होते हैं, क्योंकि डी ऑप्शन में जो लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है कि ऑब्जेक्ट है, लेकिन कैसा है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। यानी ऑब्जेक्ट दो तरीके के होते हैं। पहला ऑब्जेक्ट कौन सा, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, आपको इसकी जानकारी होनी चाहिए। और दूसरा जो ऑब्जेक्ट है वो कौन सा है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। यदि आप इन दोनों की डेफिनेशन देखेंगे तो आपके समझ में आएगा कि डायरेक्ट ऑब्जेक्ट जो होता है वो एक्शन का रिसीवर होता है। क्या होता है ये? Receiver of the action, R E C E I V R, receiver of the action, action का रिसीवर होता है, यानी ये एक्शन को रिसीव करता है। ठीक है, कैसे? जैसे ही ही रॉट ए लेटर, उसने एक लेटर लिखा। देखिएगा बहुत आसान कॉन्सेप्ट है, लेकिन इसमें आगे चल के एक बात है जो आपको समझनी चाहिए। अक्सर आप लोगों को इस तरीके से पढ़ाया जाता है कि एक लिविंग थिंग होते हैं और एक नॉन लिविंग होते हैं। उनमें जो नॉन लिविंग होते हैं वो क्या होते हैं, डायरेक्ट होते हैं, और जो लिविंग होते हैं वो क्या होते हैं, इनडायरेक्ट होते हैं। आपने ऐसा भी पढ़ा होगा, आप ऐसे नहीं पढ़े इसको, इस ढंग से पढ़े इसको। आप देखिएगा इसमें वर्ब जो है, एक्शन जो है वो क्या है, ये आपकी एक्शन है, लिखने का काम हो रहा है, और लिखने के काम का रिसीवर कौन है, ए लेटर है। तो इसका मतलब ये जो आपका है ये कैसा है अभी आपका, ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। कैसा ऑब्जेक्ट है ये, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। ये बात समझ में आ गई हमारे। और कई लिख सकते हैं अपन, जितने भी आप लिखेंगे तो आपके समझ में आ जाएगा कि ये सीधा सीधा क्या है। जिस प्रकार से he broke the chair, he broke the chair, उसने कुर्सी को तोड़ दिया, ही ब्रॉक द चेयर। तो क्या लिखेंगे अपन यहां, ये आपकी वर्ब है और चेयर जो है ये इसका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। ठीक है भाई। अब इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट की डेफिनेशन क्या है, ये जो आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है ये इसका रिसीवर होता है। कौन? इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। जैसे he wrote me a letter, he wrote He wrote me a letter. छोटी छोटी चीजें हैं, आप लोगों को समझते हुए आगे बढ़ना है। He wrote me a letter, उसने, अब देखिएगा रॉट ये क्या है आपकी वर्ब है, कोई दिक्कत नहीं है यहां से। इस वर्ब का रिसीवर कौन है? A letter. और इस लेटर का जो रिसीवर है वो कौन है? ये मी है। यानी ये आपका, आपका जो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, जिसको आप डायरेक्ट ऑब्जेक्ट भी कह सकते हैं, उसका रिसीवर जो होता है उसको क्या कहते हैं? इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट कहते हैं। क्या कहते हैं इसका? इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट कहते हैं। समझ में आ गई होगी बात ये, ठीक है, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। जैसे एक और देखते हैं, Rohit gave me a book, Rohit gave me a book, ठीक। इसमें देखिएगा गेव जो है वो क्या है आपकी वर्ब है, और ट्रिक क्या दिया उसने, इस एक्शन का रिसीवर कौन है? ए बुक है, तो ये आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया। और एक बुक का रिसीवर कौन है? मी है, ठीक है, तो ये क्या हो गया आपका इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया। ये आपका क्या हो गया? इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया, और ये आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया। अब आप कहेंगे सर तो ये तो वही बात हुई कि एक नॉन लिविंग हो गया और एक लिविंग हो गया, ये आपका लिविंग बीइंग है इसलिए हमने इसको इनडायरेक्ट कह दिया, और ये इसका है। तो इसमें फिर अंतर क्या हुआ? अंतर हम समझते हैं। अब एक सेंटेंस और लिख रहा हूं मैं, आप उसमें मुझे बताएंगे कि डायरेक्ट ऑब्जेक्ट कौन सा है और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट कौन सा है। लिखिए, a zoo keeper, a zoo keeper, zoo keeper fed a bear a fish. अब देखिएगा इसको, फेड, फेड, फेड है, ये फेड है, ठीक है। अब बियर की बजाय आप पे दे भी लिख सकते हैं, यहाँ कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि उसके जू में जो है उसी का अपन जिक्र कर रहे हैं, इसलिए अपन इसको दे लिख देंगे, दे बियर, ठीक है। अब बताओ भाई इसमें डायरेक्ट ऑब्जेक्ट कौन सा है और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट कौन सा है? कौन सा तो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है और कौन सा इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है इसमें। ये देखिएगा, फेड क्या दी उसने? मछली दी, किसको? भालू को। तो ये फिश जो है ये क्या हो गया उसका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया। दोनों एक ही जैसे हैं मान लेते हैं, ये डायरेक्ट हो गया और ये आपका क्या हो गया? इनडायरेक्ट हो गया, ये आपका इनडायरेक्ट हो गया। तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को आप थोड़ा सा ठीक तरीके से समझ लें, ठीक है। और इसकी पोजीशन भी देख लीजिएगा, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट पहले आता है और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट बाद में आता है। यदि सेंटेंस में एक ही ऑब्जेक्ट हो तो वो कौन सा होगा? वो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होगा। यदि सेंटेंस में एक ही ऑब्जेक्ट है चाहे वो लिविंग बीइंग है चाहे वो नॉन लिविंग है, तब आप उसको क्या कहेंगे, क्या कहेंगे भाई उसको? डायरेक्ट ही कहेंगे। क्या नहीं कहेंगे आप उसको? इनडायरेक्ट नहीं कहेंगे। समझ में आ गई बात भाई? चलो अब आगे देखते हैं अपन इसमें। ये तो था आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट का मामला। अब और क्या क्या है इसमें वो भी समझ लेते हैं। इसमें और क्या क्या मामला है वो भी सारा समझ लेते हैं। एक क्वेश्चन से बहुत सारी चीजें क्लियर करेंगे हम, तभी चीजें हमारी क्लियर हो पाएंगी। अब देखिएगा इसका, अब ये ऑब्जेक्ट है क्या, अब इस वर्ब को समझिएगा। It came true, it came, इस क्वेश्चन को लेने की वजह ये है कि कम जो वर्ब है उस कम वर्ब को आप समझिएगा, यहां ये किस प्रकार की वर्ब है। जैसे एक सेंटेंस और लिखते हैं कि Rohit came, Rohit came here, Rohit came here yesterday, Rohit came from Jaipur, Rohit came from Jaipur. Rohit कहां से आए? जयपुर से आए, ठीक। और एक सेंटेंस हमारा है ही वो कि it came true, it came true, ठीक है। अब देखिएगा इसमें जो कम वर्ब है वो किस प्रकार की वर्ब है, इसमें कम किस प्रकार की वर्ब है और इसमें कम जो है वो किस प्रकार की वर्ब है। रोहित केम हियर, रोहित यहां आया, तो ये तो आपका सब्जेक्ट हो गया, इसका पैटर्न लिखते हैं। केम क्या हो गई इसमें आपकी वर्ब हो गई, हियर क्या हो गई इसमें एडवर्बियल हो गई, और यस्टरडे भी क्या हो गया इसमें एडवर्बियल हो गई। दोनों को अलग अलग लिखेंगे, हियर अलग एडवर्बियल है और यस्टरडे अलग एडवर्बियल है, ठीक है भाई। दूसरा देखिएगा, रोहित इसमें सब्जेक्ट हो गया आपका, कोई दिक्कत नहीं है, केम इसमें वर्ब हो गई, और ये पूरा का पूरा फ्रॉम जयपुर, ये पूरा का पूरा क्या है एडवर्बियल है, ये पूरा क्या आपका एडवर्बियल। अब यहां एक दिक्कत और आती है कई बच्चों को, वो कहते हैं कि सर जयपुर को क्या लिखें, जयपुर को नाउन लिखें या फिर एडवर्ब लिखें। यदि अकेला जयपुर अंडरलाइन है और आपसे पार्ट ऑफ स्पीच पूछा है तो जयपुर तो नाउन ही है, जयपुर थोड़ी ना एडवर्ब है, जयपुर तो क्या है नाउन नहीं, यदि आपको पार्ट ऑफ स्पीच पूछा है। लेकिन जब इस पूरे को अंडरलाइन करेंगे आपको, तब ये क्या बनती है, प्रेपोजिशनल फ्रेज बनती है। क्या बनती है, प्रेपोजिशनल फ्रेज। और प्रेपोजिशनल फ्रेज सेंटेंस में किसका काम करती है, एडवर्बियल का काम करती है। किसका काम करती है, फ्रॉम जयपुर।
किसका काम करती है? एडवर्बियल का काम करती है। समझ में आ गई होगी बात ये। अब तीसरा सेंटेंस देखो, इट केम ट्रू। यहां कम जो है वो कोई आ नहीं रहा है, इट प्रूव्ड ट्रू। ये कम जो वर्ब है यहां, ये लिंकिंग वर्ब मान सकते हैं आप लोग इसको, और इसका अर्थ होता है proved, P R O V D, proved. Proved यानी ये सही साबित हुआ, इट केम ट्रू, ये सही साबित हुआ, प्रूव वर्ब है ये, P R O V, proved, ठीक है। तो इट केम ट्रू, तो ये जो आपकी है ये ट्रू जो है ये एडजेक्टिव है। क्या है भाई ये? एडजेक्टिव है, और ये एडजेक्टिव जो है वो ये कॉम्प्लीमेंट है। ये एडजेक्टिव क्या है इसका? कॉम्प्लीमेंट है। इसलिए आपका जो सही आंसर होना चाहिए वो कौन सा होना चाहिए? एस, वी और सी वाला आंसर आपका सही होना चाहिए। क्लियर हो गई बात भाई? ये चीज आपके एकदम समझ में आ जानी चाहिए कि कम के चक्कर में आप लोग किसी प्रकार की कोई गड़बड़ नहीं करेंगे। अब देखो और सेंटेंस समझते हैं ऐसे। इसी प्रकार से गो से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, गो से भी। ही हैज गॉन मैड, ये सेंटेंस आपने कभी सुना होगा, नहीं सुना होगा तो आपको सुन लेना चाहिए। ही हैज गॉन मैड, वो पागल हो गया। इसका अर्थ ये होता है ही हैज गॉन मैड का मतलब होता है वह पागल हो गया, ठीक है। एक ये है he is going to school, ठीक, एक ये सेंटेंस है। यहां जो गो वर्ब है वो कैसी वर्ब है भाई? अपने बाद में कैसी क्या ले रही है? एडवर्बियल ले रही है, इंट्रांजिटिव वर्ब है। लेकिन यहां गॉन जो वर्ब है वो आपकी लिंकिंग वर्ब हो गई, और ये क्या है? ही हैज बिकम। यहां गॉन जो है उसका अर्थ क्या है? बिकम अर्थ है, और ये बन गया आपका he has gone mad. Mad यहां क्या है? एडजेक्टिव है। मैड क्या है भाई यहां? एडजेक्टिव है, इसलिए इसका जो पैटर्न हुआ वो क्या हो गया? एसपीसी हो गया इसका। क्या पैटर्न हुआ अब इसका? एसपीसी पैटर्न हो गया इसका। कुछ समझ में आ रही है चीजें आप लोगों को कि इस प्रकार के क्वेश्चन जानबूझ के पूछे जाते हैं। जैसे ये कम वर्ब है और ये आपका सेंटेंस है गो वाला, ठीक है, इसका पैटर्न अलग है, ये आपका सब्जेक्ट है, ही इज गोइंग आपकी क्या है, वी है, और टू स्कूल आपकी क्या है, एडवर्बियल है। तो इसको हम क्या लिखेंगे, एडवर्बियल लिखेंगे। समझ में आ गई? यदि आपको पास कम और गो से इस प्रकार के सेंटेंस पूछ लें तो आप बिल्कुल तैयार रहेंगे, ठीक है। एक सेंटेंस और है, आप लोगों को इस प्रकार के बहुत सारे सेंटेंसेस मैंने आप लोगों के लिए जो बुक तैयार की आपकी Winners Grammar and ultimate practice book, 6000 practice questions इसमें और बहुत सारे पैटर्न के क्वेश्चंस, हमने सारे क्वेश्चंस इसमें डाल दिए हैं। इसमें कुछ अच्छे क्वेश्चन जो थे इससे रिलेटेड वो मैं आप लोगों को बता रहा हूं। देखिएगा, एक सेंटेंस लिखिएगा आप सब में, एक सेंटेंस लिखिएगा, the sky grew dark, the sky grew dark. ये सेंटेंस भी एग्जाम में पूछा हुआ, 2011 में पूछा हुआ ये, द स्काई ग्रू डार्क। ये इसका पैटर्न बताओ भाई, कुछ बच्चे तो ऐसे होने चाहिए जो सेंटेंस मेरा सुनते ही बता दें। The sky, the sky grew dark, ये सेंटेंस पूछा हुआ है 2011 के आरपीएससी में। बताओ भाई इसमें, the sky grew dark, the sky grew dark, अच्छा सेंटेंस है, आप लोग जरूर इसको बताइएगा। कुछ सेंटेंस जब तक मैं और देख रहा हूं आप लोगों का। The young man grew very depressed, एक सेंटेंस और है, the young man, the young man grew very depressed, the young man grew very depressed. ठीक है, दूसरा सेंटेंस ये है, इसका भी पैटर्न लिखो। एक सेंटेंस और है, he grew his hair long, he grew his, he grew his hair long. एक सेंटेंस और लिखो, he has grown old, he has grown old. ये कुछ सेंटेंस हैं जो मैंने आप लोगों को प्रैक्टिस के लिए अपनी इस बुक में दिए हुए हैं। एक सेंटेंस और लिखिएगा, अच्छा सेंटेंस है, she married young, she married young, M A double R I E T, she married young. आप जब अच्छे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे तो निश्चित रूप से आप लोगों का कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, चीजें क्लियर होंगी आपकी। देखो, द स्काई ग्रू डार्क, यहां जो ग्रो वर्ड है ये सेकंड फॉर्म है ग्रो की, यहां ये उगाना नहीं है, ठीक है, यहां इसका मतलब है बिकम, हो गया, तो सेकेंड फॉर्म हो जाएगी became. The sky became dark, आसमान जो है वो काला हो गया। तो ये आपका सब्जेक्ट हुआ, ये आपका सब्जेक्ट, ग्रू जो है ये आपकी क्या हो गई, वर्ब हो गई, और उसके बाद डार्क जो है ये आपका एडजेक्टिव है। ध्यान से समझ लीजिएगा एक एक चीज को, ये आपका एडजेक्टिव है और एडजेक्टिव इसलिए क्या है, कॉम्प्लीमेंट है। एडजेक्टिव इसलिए क्या है, कॉम्प्लीमेंट है। द स्काई ग्रू डार्क, आसमान जो है वो काला हो गया। तो इसका ये हुआ है, ये 2011 में पूछा हुआ है। आज जो हमने सेंटेंस लिया था ये कब, 2018 में पूछा हुआ है। दोनों सेंटेंस में सिमिलरिटी है। चलो आगे देखते हैं। The young man grew very depressed, इस सेंटेंस को बताइएगा क्या है इसमें। The young man grew very depressed, यहां भी ग्रू का मतलब उगाना नहीं है। देखो ग्रो का मतलब उगाना होता है, ग्रो का मतलब उगाना होता है, ठीक है, लेकिन यहां उगाना नहीं है। People grow rice in UP, people grow rice in UP, लोग यूपी में क्या उगाते हैं, राइस उगाते हैं। तो यहां पीपल क्या है, सब्जेक्ट, यहां ये वर्ब जो कि ट्रांजिटिव वर्ब है, क्या उगाते हैं, राइस उगाते हैं, ऑब्जेक्ट है, और ये आपका क्या है, एडवर्बियल है। ये आपका क्या है, एडवर्बियल। लेकिन इसमें देखिएगा द यंग मैन जो है ये आपका क्या है, सब्जेक्ट है। यंग मैन आपका क्या है बेटा, ये सब्जेक्ट है। क्लियर हो रही चीजें? द यंग मैन यहां तक, the young man subject, grew जो है वो आपकी लिंकिंग वर्ब है, बिकम है ये, बिकम क्या है ये, बिकम, ठीक है। क्या बन गया वो, वेरी डिप्रेस्ड, यानी जवान लड़का जो था वो बहुत निराश हो गया। तो ये डिप्रेस्ड जो यहां है ये एडजेक्टिव है। क्या है ये, एडजेक्टिव है, बहुत निराश हो गया, इसका मतलब पूरा का पूरा क्या है, कॉम्प्लीमेंट है ये। ये एडजेक्टिव फ्रेज है जिसका हेड वर्ड डिप्रेस्ड है और वेरी जो है वो उसका प्री मॉडिफायर है जो कि एडवर्ब है। आगे देखिएगा, he grew his hair long, यहां ग्रू का मतलब क्या है, बनाना नहीं है, बढ़ाना ही है यहां तो। तो ये आपका क्या हुआ, सब्जेक्ट। देखिए एक ही वर्ड को लेके हमने आपके साथ ठीक ढंग से प्रैक्टिस करने का प्रयास किया है। बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, मतलब जिस भी तरीके का क्वेश्चन बन सकता है, किसी भी बुक में यदि कोई एग्जाम्पल दिया हुआ है, हमने कोशिश की है कि उसको आधार मान के आपको कोई न कोई क्वेश्चन इस बुक में डाला जाए। विनर्स प्रैक्टिस बुक जो है उसमें 6000 से ज्यादा जो क्वेश्चंस हैं वो बहुत ऑथेंटिक हैं। ऐसा नहीं है कि मार्केट में कहीं से कुछ भी मिला और कट कॉपी पेस्ट कर दिया, ऐसा कुछ नहीं है। आप एक एक क्वेश्चन को देखेंगे तो आपको लगेगा कि वास्तव में चीजें बहुत ढंग से समझाने का प्रयास किया हुआ है, कॉन्सेप्ट के आधार पे चीजों को करने की कोशिश की गई है। ग्रू हिज हेयर, ऐसा क्वेश्चन बन सकता था, बन सकता है ना। उसने अपने बाल बढ़ाए, तो ये तो क्या है, ग्रू के बाद में ऑब्जेक्ट है, ये कैसे बढ़ाए उसने, लंबे, तो ये कॉम्प्लीमेंट है, ये इसका क्या है, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है। जबकि अभी तक हम जो ग्रो वर्ब से देख रहे थे वो क्या देख रहे थे, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट देख रहे थे। इस बार ग्रू हिज हेयर लॉन्ग, ये क्या है, ये ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है। समझ में आ गई बात भाई? आगे देखिएगा, ही हैज ग्रॉन ओल्ड, वह बुढ़ा हो गया है, तो ये आपका क्या हुआ, सब्जेक्ट, हैज ग्रॉन क्या हुआ आपके वर्ब, और ये आपका ओल्ड क्या है, एडजेक्टिव, इसलिए ये कॉम्प्लीमेंट। यहां ओल्ड कॉम्प्लीमेंट है वो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, यहां लॉन्ग जो कॉम्प्लीमेंट है वो ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, क्योंकि वो किसके साथ है, ऑब्जेक्ट के साथ है। एक और बहुत अच्छा सेंटेंस जो मैंने अभी आपको लिखा है उसको और समझते हैं। She married young, she married young, इस सेंटेंस का SPOCA करके बताओ भी। She married young, M A, she married young, इस सेंटेंस का SPOCA करके बताएं, ठीक है। सी क्या है इसमें, सी इसमें सब्जेक्ट है, मैरिड क्या है इसमें, वर्ब है, और यंग उसने जवानी शादी कर ली थी, ठीक है। तो यंग जो है वो एडजेक्टिव है, यंग जो है वो क्या है, एडजेक्टिव है, इसलिए क्या होना चाहिए, ये कॉम्प्लीमेंट होना चाहिए। क्या है ये, कॉम्प्लीमेंट है, ठीक है। तो चीजें आप लोगों को मुझे लगता है ठीक ढंग से समझ आ गई होंगी। हमने एक क्वेश्चन को समझा और एक क्वेश्चन के साथ इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस हो सकते थे सभी के सभी क्वेश्चंस को हमने ठीक ढंग से समझने का प्रयास किया। यदि क्लास आपको ठीक लगी हो तो कमेंट करके जरूर बताया करें कि हमें क्लास ठीक लगी, ताकि इस प्रकार की क्लासेस जो हैं उनको कंटिन्यू किया जा सके। आप लोगों को फायदा हो रहा है इसीलिए हम उसको कंटिन्यू करें, अदरवाइज फिर कोई विशेष लाभ इसका होता नहीं आपको, तो फिर क्यों इसको कंटिन्यू की जाए। अब ये हमारी विनर्स एग्जाम ओरिएंटेड बुक्स हैं। जिस बुक की मैं बात कर रहा था अभी, जिससे हमने कुछ क्वेश्चंस लिए, वो ये बुक है, Winners Grammar and ultimate practice book. इस बुक को इतने अच्छे ढंग से तैयार किया गया है और मुझे लगता है कि ये RPSC second grade, RPSC first grade, REET mains या फिर यूपी टीजीटी पीजीटी, यानी किसी भी लेवल की कहीं से भी आप तैयारी कर रहे हो, ग्रामर के सारे टॉपिक हमने इसमें डाल दिए हैं। इसलिए ये एक रामबाण बुक आपके पास होनी ही चाहिए, हर बच्चे के पास ये बुक होनी चाहिए। और ये है आपके Winners handbook of English literature, जो RPSC Second Grade के लिटरेचर के लिए है। इसमें कंप्लीट थियरी है, 1700 प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं, उसके साथ उनके एक्सप्लेनेशन है। और ये मेथड्स की है विनर्स पेडागोजी, इसमें भी कंप्लीट थ्योरी प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं। और ये आपकी RPSC Second Grade के सारे के सारे सॉल्व पेपर्स हैं। ये चार बुक RPSC Second Grade के लिए पर्याप्त हैं। जिस बच्चे के पास ये हैं वो बच्चा इनको तीन से चार बार जरूर से जरूर रिवाइज कर ले। मैं पूरे विश्वास के साथ कह रहा हूं कि उसको कभी निराशा हाथ नहीं लगेगी। आज की क्लास के लिए इतना ही। Thank you, thank you very much.